Welcome to VIVAN STUDY. Guys, आज है 4 अगस्त 2020 और 4 अगस्त 2020 तक जितने भी most important top 10 current affairs बनते हैं उन पर हम डिस्कशन करेंगे और इनसे रिलेटेड जो फैक्ट और क्वेश्चंस होंगे उन पर भी हम चर्चा करेंगे। तो गाइस, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखिएगा। अगर वीडियो आपको हेल्प लगती है, वीडियो आपको अच्छी लगती है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लें ताकि जैसे ही हमारे पास से डेली करंट अफेयर्स की वीडियो अपलोड हुआ करे उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन और अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। और हाँ, अगर आपने हमारे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर लिया है तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स, अपने मित्रों को शेयर करें। और आज की करंट अफेयर की pdf file आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर लिंक प्रोवाइड की गई है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस और आंसर्स पर। तो गाइस, क्वेश्चन नंबर वन है, तीन अगस्त को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है, यानी नेशनल लेवल पे, डोमेस्टिक लेवल पे कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हृदय प्रत्यारोपण दिवस। ठीक है गाइस, तो हृदय प्रत्यारोपण जो है तीन अगस्त को पूरे भारत में मनाया जाता है, इसको सेलिब्रेट किया जाता है। और इसके पीछे रीज़न क्या है, क्यों सेलिब्रेट किया जाता है, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों, रीज़न ये कि आज ही के दिन जो है उन्नीस सौ चौरानवे में पहला हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया था, कहाँ के? दिल्ली के अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में। और ये किया गया था सर्जन पी वेणुगोपाल के द्वारा। और इस सफल सर्जरी में, ये सर्जरी पूरी तरह सफल हुई थी, हंड्रेड परसेंट सक्सेस हुई थी। और इस सफल सर्जरी में बीस सर्जन से ज़्यादा लोगों ने योगदान दिया था। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है और ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो गाइस, ये जो है अगस्त महीने का इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है। तो अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे हुए हैं इस अगस्त महीने में उनके, उनको एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं सीक्वेंस में। तो गाइस, दो, दो अगस्त को मनाया जाता है इंटरनेशनल फ्रेंडशिप डे, और कल थी तीन अगस्त, तो तीन अगस्त को मनाया गया था हृदय प्रत्यारोपण दिवस यानी हार्ट ट्रांसप्लांट डे। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस महीने में जितने भी इंपॉर्टेंट डे या इवेंट्स होंगे उनको आप सीक्वेंस में रिवीजन करते चलें, साथ ही साथ नोट बनाते चलें, तो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ईजी होगा, काफ़ी अच्छा होगा। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, हाल ही में किस राज्य सरकार ने संजीवन ऐप लॉन्च किया है? तो करेक्ट आंसर बताना गाइस कि संजीवन ऐप किस राज्य ने लॉन्च किया है। तो ये लॉन्च किया है, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बिहार सरकार। ठीक है इस, तो बिहार सरकार ने क्या किया है कि हाल ही में कोरोना संक्रमण के प्रसार के रोकथाम के लिए, जो को-, जो कोरोना संक्रमण या कोरोना जो इन्फेक्शन डे बाय डे बढ़ रहा है, इसकी रोकथाम के लिए संजीवन ऐप लॉन्च किया है, और जिससे कोरोना की जांच व इलाज से जुड़ी तमाम तरह की जानकारियां आसानी से मोबाइल पर ही मिल जाएंगी, यानी इस ऐप के माध्यम से मिल जाएंगी किसी भी कैंडिडेट, किसी भी व्यक्ति विशेष को।
और स्वास्थ्य विभाग ने इसका निर्माण गैर सरकारी संस्था केयर इंडिया के सहयोग से किया है। अगर बात आती है कि किसने इसका निर्माण किया है तो केयर इंडिया के माध्यम से इसका निर्माण किया गया है, इस ऐप को डेवलप किया गया है। और इसे तत्काल स्वास्थ्य विभाग बिहार और राज्य स्वास्थ्य मंत्री बिहार की वेबसाइट से डाउनलोड किया जा सकता है। अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहें तो आप जो है बिहार की जो स्वास्थ्य की वेबसाइट है तो वहाँ से इसको जो है बिहार की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि आप सारी जानकारियाँ प्राप्त कर सकें। आपके आसपास कैसी व्यवस्था है कोरोना से संबंधित, या सरकार की क्या व्यवस्थाएं हैं, या हॉस्पिटल्स में क्या क्या व्यवस्थाएं अवेलेबिलिटी हो सकती है। ठीक है, तो दोस्तों इमेज में आप देख सकते हैं कि मतलब संजीवन ऐप का आ, कुछ ऐसा जो है शेप होगा। ठीक है, कुछ ऐसा होगा। और ये स्वास्थ्य विभाग ने लॉन्च किया है कहाँ के, बिहार ने। ठीक है, और ये करेगा क्या, ये संजीवन ऐप क्या करेगा, कोरोना टेस्ट की जानकारी के लिए किया गया है। और ये बिहार वेबसाइट की जो है संजीवनी ऐप को डाउनलोड किया जा सकता है, आप अपने मोबाइल पे इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने 31 देशों यानी 31 देशों से इंटरनेशनल फ्लाइट पर रोक लगा दी है? तो 31 देशों से जो फ्लाइट जाती थी, कौन सा ऐसा देश है जहाँ पे 31 देशों से फ्लाइट जा रही थी लेकिन अभी क्या है उस देश ने बैन कर दिया है, रोक लगा दी है। तो कौन सा कंट्री गाइस? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कुवैत। तो कुवैत ने क्या किया है कि हाल ही में इकतीस देशों से इंटरनेशनल फ्लाइट पर रोक लगा दी है। साथ ही इसराइल में यरूशलेम के मंत्री के टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसके कारण कुवैत द्वारा ईरान, चीन, लेबनान, स्पेन, सिंगापुर, मिस मिस्र और श्रीलंका जैसे देश की फ्लाइट पर रोक लगा दी है इस कंट्री ने। तो गाइस बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसने क्या किया, इकतीस देशों पर अभी क्या किया है, रोक लगा दी है कि फ़्लाइट्स नहीं आएंगी, इंटर नहीं करेंगे कुवैत में। तो यहाँ पे बात हो रही है कुवैत की गाइस। तो वर्ल्ड मैप की बात करेंगे तो वर्ल्ड मैप में आप कुवैत यहाँ देख सकते हैं, जहाँ पे जो रेड स्पॉट है ये आपका कुवैत है। और कुवैत की जो कैपिटल है कुवैत सिटी है। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है, सबा खालिद अल सबा। और करेंसी क्या चलती है कुवैत में, कुवैती दीनार। और यहाँ की लैंग्वेज क्या है, ऑफिशियल लैंग्वेज है अरेबिक। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, किस टीम के गेंदबाज एलिस्टेयर ने महज उनतीस यानी 29 वर्ष की उम्र में क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो बताना है दोस्तों कि आ, किस देश के, मतलब ऐसा कौन सा देश है जहाँ के जो है एलिस्टेयर क्रिकेटर ने क्या किया है, उनतीस उनतीस साल की एज में ही, उम्र में ही जो है क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option A, Australia cricket team. तो ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम के जो गेंदबाज एलिस्टर ने अब महज उनतीस वर्ष की उम्र में क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है।
तो गाइस ये हैं एलिएस्टर, ठीक है। और करीब 11 साल पहले मैकडरमोट ने साल 2009 में महज 18 साल की उम्र में प्रथम श्रेणी क्रिकेटर के करियर की शुरुआत की थी और अभी उनतीस साल की उम्र में ही इन्होंने संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। तो ये एलिएस्टर है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री कार्यालय के उप सचिव रहे हार्दिक सतीश चंद्र शाह को किसका न, किसका नया सचिव, निजी सचिव, प्राइवेट सेक्रेटरी, निजी सचिव नियुक्त किया गया है? तो बताना है गाइस कि प्रधानमंत्री कार्यालय के जो पहले उप सचिव रहे हरीश हार्दिक सतीश चंद्र, पहले उप सचिव थे ये, ठीक है, लेकिन अभी हाल ही में किसका इनको क्या बनाया गया है, प्राइवेट सेक्रेटरी बना दिया गया है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option B Narendra Modi, यानी श्री नरेंद्र मोदी जो प्रधानमंत्री वर्तमान में हैं, उनका जो क्या बना दिया गया, प्राइवेट सेक्रेटरी बना दिया गया है किसको, सतीश चंद्र शाह को, ठीक है। तो गाइस ये हैं सतीश चंद्र शाह, जिनको जो है प्रधानमंत्री जो मोदी हैं वर्तमान में, जो प्रधानमंत्री हैं, इनका जो है प्राइवेट सेक्रेटरी बनाया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं PM Modi new secretary Hardik Satish Chandra Shah. और ये पहले क्या थे, ये जो पहले जो थे उप सचिव थे, कहाँ के, प्रधानमंत्री कार्यालय के, यानी पीएमओ के ये उप सचिव रहे हैं, लेकिन अभी इनको प्राइवेट सेक्रेटरी बना दिया गया है श्री नरेंद्र मोदी जी का। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, किस देश की सेना ने सरकार से बड़े कॉमर्शियल प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्टमेंट की मंजूरी मांगी है? तो कौन सा ऐसा देश है दोस्तों, बताना है कि कौन सा ऐसा देश है जिसने सरकार, वहाँ की गवर्नमेंट उससे ब, उससे बड़े कॉमर्शियल प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट की मंजूरी मांगी है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नेपाल। तो जो है बड़े कॉमर्शियल प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट की मंजूरी नेपाल ने मांगी है और नेपाल की सेना ने सरकार से इस, इसकी रिक्वेस्ट की है। साथ ही नेपाल, नेपाल की जो फौज है, नेपाल की जो आर्मी है, उसने मौजूदा आर्मी एक्ट में बदलाव का भी प्रस्ताव रखा है कि कुछ इसमें बदलाव किए जाए, परिवर्तन किए जाए। और यहाँ पे गाइस बात हो रही है नेपाल की, तो नेपाल की अगर हम बात करते हैं तो गाइस ये आप देख सकते हैं कि ये है मैप में नेपाल, और नेपाल की जो कैपिटल है काठमांडू है। प्राइम मिनिस्टर है कौन है, के पी शर्मा ओली। करेंसी क्या है, नेपाली रुपीस। और प्रेसिडेंट कौन है इस समय वर्तमान में, बिंदिया देवी भंडारी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, और आज का जो है ये भी इंपॉर्टेंट ये वाला क्वेश्चन है, जैसे कि मैंने भी डिस्कस किया था पहले क्वेश्चन में। तो विश्व संस्कृत दिवस कब मनाया जाता है, यानी इंटरनेशनल संस्कृत डे कब मनाया जाता है? तो इस बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, ये मनाया जाता है ऑप्शन सी 3 अगस्त को। तो ये हमारी विरासत से जुड़ा हुआ, यानी हमारी संस्कृत से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, क्योंकि संस्कृत की जो शुरुआत, संस्कृत का जो उद्गम हमारे हिंदुस्तान से ही हुआ था। और तो 3 अगस्त को हर साल जो है विश्व संस्कृत दिवस मनाया जाता है। और इसमें बात करें तो हर साल श्रावण पूर्णिमा के दिन को विश्व संस्कृत दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो कि हिंदू कैलेंडर के अनुसार श्रावण मास की पूर्णिमा का दिन है।
श्रावण मास यानी जो सावन का महीना होता है उसकी पूर्णिमा का दिन है, जिसे रक्षाबंधन के रूप में भी मनाया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। इस साल यानी 2020 में इस दिन को 3 अगस्त 2020 को मनाया मनाया जाना है और यह दिन संस्कृत की प्राचीन भारतीय भाषा की याद में मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य इसके पुनरुद्धार और रखरखाव को बढ़ावा देना है। ठीक है, यानी लोगों लोगों के प्रति अवेयरनेस को भी बढ़ावा देना है, प्लस इसके रखरखाव यानी इसके बचाव की भी हमें जो है इसमें बढ़ावा देना, आगे अग्रसित अग्रसरित करना है लोगों को। और भारत सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में रक्षाबंधन के अवसर पर विश्व संस्कृति दिवस मनाने का फैसला किया, जो कि हिंदू कैलेंडर अनुसार श्रावण मास की पूर्णिमा का दिन पड़ता है और इस भाषा को दुनिया की सबसे पुरानी भाषाओं में से एक माना जाता है। साथ ही इसकी जड़ें कई भाषाओं जैसे हिंदी, गुजराती, बंगाली सहित संस्कृत में मिलती हैं। और संस्कृत एक पुरानी इंडो आर्य भाषा है। अगर हम बात करें कि संस्कृत का उद्गम कहाँ से हुआ है और कहाँ से इसका जन्म हुआ है, तो संस्कृत एक पुरानी इंडो आर्य भाषा है, जिसके बारे में माना जाता है कि इसकी उत्पत्ति लगभग पैंतीस सौ साल पहले भारत में हुई थी। और इस साल सॉरी इस भाषा में कई विद्वान जुड़े हुए हैं। हालांकि लिखित रूप में संस्कृत भाषा की उत्पत्ति दोवीं शताब्दी सहस्त्राब्दी ईसा पूर्व से पहले की है, जब ऋग्वेद भजनों का एक संग्रह लिखा गया था। ठीक है गाइस, तो जो ऋग्वेद का जो संग्रह लिखा गया था भजनों का, तो उस समय से इसकी तो इसकी उत्पत्ति मानी जाती है संस्कृत की। तो वर्ल्ड संस्कृत डे मनाया जाता है हमेशा तीन अगस्त को। तो बहुत इंपॉर्टेंट डे क्वेश्चन डे वाला क्वेश्चन है गाइस। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, किस राज्य आ, सरकार ने हाल ही में एक मास्क अनेक जिंदगी यानी एक मुखौटा और कई जीवन जन जागरूकता अभियान चलाया? तो कौन सा ऐसा राज्य जिसने ये अभियान शुरू किया है, ये पहल की है, एक मास्क अनेक जिंदगी या एक मुखौटा कई जीवन का जन जागरूकता अभियान? तो गाइस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन मध्य प्रदेश। तो ये अभियान, ये पहल मध्य प्रदेश ने की है और इससे होगा क्या कि मध्य प्रदेश के शहरी विकास और आवास मंत्री जो वर्तमान में है श्री भूपेंद्र सिंह ने एक से पंद्रह अगस्त से एक जन जागरूकता अभियान शुरू किया है वहाँ पे मध्य प्रदेश में, जिसमें एक मास्क एक ज़िंदगी यानी अभियान शुरू किया गया है। इसका मतलब ये है कि एक मा, एक मास्क अनेक ज़िंदगी, और इसका जो अगर अर्थ हिंदी में लगाया जाए तो इसका अर्थ है एक मुखौटा और कई जीवन। तो ये अभियान शुरू किया गया है ताकि लोगों के बीच से लोगों को बीच में ये अवेयरनेस फैलाया जाए, साथ ही साथ जो इन्फेक्शन है कोविड नाइन्टीन का उसको दूर करने के लिए प्रयास किए जाएँ, सोशल डिस्टेंसिंग का साथ ही साथ पालन किया जाए। और यहाँ बात हो रही दोस्तों मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश आप देख सकते हैं इंडियन मैप में कहाँ पे एग्जिस्ट करता है, ये हार्ट ऑफ इंडिया बोल सकते हैं।
और एमपी यानी मध्य प्रदेश की जो कैपिटल है भोपाल है। और गवर्नर यहाँ पे कौन है? आनंदीबेन पटेल। साथ ही साथ ही उत्तर प्रदेश की भी गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, तो उनको जो है एडिशनल चार्ज दिया गया है ये मध्य प्रदेश का, क्योंकि लालजी टंडन का अभी हाल ही में निधन हो गया, जो मध्य प्रदेश के गवर्नर हुआ करते थे। ठीक है, और वर्तमान में यहाँ के चीफ चीफ मिनिस्टर कौन है? शिवराज सिंह चौहान। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस आज करंट अफेयर का क्वेश्चन नंबर नाइन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस मंत्रालय ने छाछठवें संस्करण में empowerment of tribals through IT enables scholarship scheme के लिए डिजिटल इंडिया श्रेणी में स्कॉच गोल्ड अवार्ड प्राप्त किया है? तो किस मंत्रालय ने प्राप्त किया ये बताना है कि किस मंत्रालय ने छाछठवें जो है संस्करण में empowerment of tribals through IT enabled scholarship scheme के तहत प्राप्त किया है जो है जी अवार्ड, स्कॉच अवार्ड प्राप्त किया है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जनजाति मामलों का मंत्रालय। तो जनजाति मामलों का मंत्रालय जो है यानी मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, तो इसने क्या है जो है स्कॉच गोल्ड अवार्ड प्राप्त किया है। तो गाइस जो भारत सरकार के जनजातीय कार्य मंत्रालय को डीबीटी के माध्यम से छात्रवृत्ति देने और आदिवासियों को सशक्त बनाने के लिए स्कॉच गोल्ड अवार्ड मिला है। और छाछठवीं स्कॉच 2020 जो 2020 की प्रतियोगिता का जो विषय है जिसे बोलते हैं थीम, इस साल का थीम क्या है? डिजिटल गवर्नेंस के माध्यम से कोविड नाइन्टीन का मुकाबला कर रहा भारत। तो ये था, ठीक है, ये इसका थीम था कि डिजिटल गवर्नेंस के माध्यम से कोविड नाइन्टीन कोविड का मुकाबला कर रहा भारत, ये इसका थीम हो जाएगा, यानी टाइटल हो जाएगा, विषय हो जाएगा। और जनजातीय कार्य मंत्रालय का यह जो प्रोजेक्ट है डिजिटल इंडिया, ये क्या क्या है? डिजिटल इंडिया के सपनों को साकार करने में और पारदर्शिता लाने में के साथ साथ सेवाओं के वितरण को सुविधाजनक बनाने के लिए भारत सरकार की अटूट प्रतिबद्धता की दिशा में एक कदम है। यानी जो ये जो अब जो मंत्रालय ने कार्यक्रम शुरू किया है, जनजातीय कार्य मंत्रालय का जो ये प्रोजेक्ट है, इसने जो है क्या किया है, जो है डिजिटल इंडिया के सपनों को साकार करना और पारदर्शिता लाने के साथ साथ सेवाओं के वितरण को सुविधाजनक बनाने के लिए भारत सरकार की जो अटूट प्रतिबद्धता को एक दिशा में एक कदम आगे बढ़ाने में सहयोग किया है। और डिजिटल इंडिया के व्यापक दृष्टिकोण को आत्मसात करने और ई गवर्नेंस के पोषित लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए मंत्रालय ने क्या किया है, डीबीटी मिशन के मार्गदर्शन में सभी पांच छात्रवृत्ति योजनाओं को डीबीटी पोर्टल के साथ एकीकृत किया है। और श्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इंस्ट्रक्शन पर इस साल की पहली शुरुआत 12 जून 2019 को केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री जो वर्तमान में हैं अर्जुन मुंडा और राज्य मंत्री जो हैं रेणुका सिंह ने शुरुआत की थी। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसके ध्यान रखेंगे। साथ ही साथ ये भी ध्यान रखेंगे कि जो जनजातीय मामलों का जो मंत्रालय है इसने जो है स्कॉच गोल्ड अवार्ड प्राप्त किया है और साथ ही साथ जो है बिहार कृषि विश्वविद्यालय को भी स्कॉच अवार्ड मिला है। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, और आज का लास्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर टेन है और आज का लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में C R E D A I Awas app और नारेडको के online portal housing for all dot com को किसने लॉन्च किया है? तो क्या बताना है कि किसने इस ऐप को लॉन्च किया है या इस पोर्टल को किसने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option C Hardeep Singh Puri. ठीक है, तो जो C R E D A I Awas app और housing for all dot com को जो है हरदीप सिंह पुरी ने लॉन्च किया है। और हरदीप हरदीप सिंह पुरी है कौन? तो आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के लिए राज्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी। आप समझ गए होंगे गाइस की जो है क्या है, आवास और शहरी मामलों के जो है राज्य मंत्री हैं। और हरदीप सिंह पुरी ने क्या किया, इकतीस जुलाई 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, हरदीप पुरी की अगर बात यहाँ पे हो रही है दोस्तों, तो ये हैं हरदीप पुरी और ये क्या है, आवास और शहरी मामलों के राज्य मंत्री हैं। तो 31 जुलाई को 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से या कह सकते हैं वेबिनार के माध्यम से अफोर्डेबल रेंटल का हाउसिंग कॉम्प्लेक्स पैक जारी किया। और इनके मंत्री ने confederation of real estate developers के लिए भी आवास ऐप लॉन्च किया है। ठीक है, और यह एसोसिएशन ऑफ इंडिया यानी के डाई और नारेडको के हाउसिंग डॉट कॉम आवासीय संपत्तियों के विपणन के लिए एक ऑनलाइन ई कॉमर्स पोर्टल है। जो हाउसिंग ऑफ जो आपको दिख रहा है housing for all dot com, ठीक है, जो मैंने इसकी बात की थी housing of for all dot com, ये क्या है, एक आवासीय संपत्तियों के विपणन के लिए एक ऑनलाइन ई कॉमर्स पोर्टल है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का याद रखेंगे कि इसकी शुरुआत या इसको किसने लॉन्च किया है, तो इसको लॉन्च किया है हरदीप सिंह पुरी ने। ठीक है गाइस, तो ये थी आज की करंट अफेयर। तो गाइस कैसे लगी आज की करंट अफेयर, और आज की करंट अफेयर से रिलेटेड जो भी क्वेरी, कमेंट, सजेशन या एडवाइस अगर आप हमें हमारे देना चाहें, हमें पहुंचा हम तक पहुंचाना चाहें तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके हमें कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि आपके एडवाइस, आपके कमेंट, आपके सजेशंस से ही हमें प्रोत्साहन मिलता है अच्छी वीडियो बनाने का, साथ ही साथ करंट अफेयर्स को इम्प्रूव करने का। ठीक है, तो please advise me, suggest me and comment me. तो मिले मिलते हैं कल की करंट अफेयर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, जय हिंद।